ओम नमो भगवते वासु देवाए गुरुवार का दिन भगवान श्रीहडी विश्नु को समर्पित होता है इर्जन भगवान विश्नु की विधि विधान से पूजा करना बहुत ही शुब फलदाई माना जाता है अगर व्यक्ति की कुंडली में गुरु मजबूत नहीं है औ आज आप इस वेडियो में सुनेंगे गुरुवार व्रत कथा तथा विश्नु जी की आरती आपसे निवेदन है कि कथाओं को अंत तक अवश्य सुनियेगा तो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ गुरुवार व्रत की बड़ी ही दुरलब एवं पौरानिक कथा प्राचीन काल की बात है एक राजा राज करता था वह बहुत ही दानी था वह हर गुरुवार को व्रत रख कर दीन दुख्यों की मदद करके पूर्ने प्राप्त करता था परन्तु ये बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती थी वह ना तो व्रत रख करती थी और ना ही दानपुन्य में विश्वास रखती थी इतना ही नहीं वह राजा को भी ऐसा करने से मना करती थी एक समय की बात है राजा शिकार खेलने के लिए वन गए घर पर रानी और डासी थी उसी समय गुरू ब्रिहस्पती देव साधू का रूप धारण कर राजा के दर्वाजे पर भ नश्ट हो जाए और मैं अराम से रह सकूं इतना सुनकर प्रिहस्पती देव ने कहा हे देवी तुम बड़ी विचित्र हो संतान और धन से कोई दुखी होता है अगर अधिक धन है तो उसे शुब कारियों में लगाओ कुमारी कन्यों का विवाह करवाओ विद्याले बाग पजी बगीचों का निर्मान करवाओ जिससे तुम्हारे दोनों लोग सुधरेंगे परंतु साधू की इन बातों से राने को खुशी नहीं हुई उसने कहा कि मुझे ऐसे धन की आवश्यक्ता नहीं है जिससे मैं डान दूँ और जिससे समालने में मेरा सारा समय नश्ट हो तब साधू ने कहा अगर तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो मैं जैसा तुम्हें मताता हूं तुम वैसा ही करना गुरुवार के दिन तुम घर को गोबर से लीपना अपने बालों को पीली मिटी से धोना राजा से हजामत बनाने को कहना भोजन में मास मदीरा का प्रयोग करना कपड़े धोबी के हैं धुलने को देना इस प्रकार साध ब्रहस्पत्वार करने से तुम्हारा समस्त धन नश्ट हो जाएगा इतना कहकर साधू के रूप में ब्रहस्पती देव अंत्या ध्यान हो गए साधू के अनुसार वैक्त ही बातों को पूरा करते रानी को केवल ती दूसरे देश को जाता हूं क्योंकि यहां पर सभी लोग मुझे जानते हैं इसलिए में कोई छोटा कार ये नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा दूसरे देश चला गया वहां वह जंगल से लकडी काट कर लाता और शहर में बेशता इस तरह वह जीवन यापन करने लगा इजहर राजा के पर देश जाते ही राणी और दासी दुखी रहने लगी एक बार जब राणी और दासी को साथ दिन तक बिना भोजन के रहना पड़ा तो राणी ने अपनी दासी से कहा है दासी पारसी की नगर में एक बहन रहती है वह बड़ी धनवान है तो उसके पास जा और का संदेश दिया लेकिन राणी की बड़ी बहन ने उत्तर नहीं दिया तब दासी को राणी की बहन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वह बहुत दुखी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर राणी को सारी बात बता दिये यह सुनकर राणी ने अपने भागे को को उधर रानी की बहन ने सोचा कि मेरी बहन की दासी आई थी परंतु उससे नहीं बोली इससे वह भो दुखी हुई होगी कथा सुनकर अपूजा समाप्त करके वह अपनी बहन के घर आई और कहने लगी हे बहन मैं व्रहस्पतवार का वरत कर रही थी तुहारी दासी मेरे घर हूँ हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं है ऐसा कहते कहते रानी की आखे भर आई उसने दासी समय पिछले सार दिनों में भूखे रहने की पूरी बात अपनी बहन को बता दी रानी की बहन बोली देखो बहन भगवान प्रिहस्पती देव सब की मनो कामना को पूर्ण कर देखो शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो पहले तो रानी को विश्वास नहीं हुआ पर बहन के आगरह करने पर उसने अपनी दासी को अंदर भेजा तुसे सचमुझ अनाज से भरा एक घड़ा मिल गया ये देखकर दासी को बड़ी है रानी हुई दासी रानी से कह नहीं है रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम वरत ही तो करते हैं इसलिए क्यू ना इस इन से वरत और कथा की विधी पूछली जाए ताकि हम भी वरत कर सके तब रानी ने अपनी बहन से ब्रहस्पतवार में चने की दाल मुनक्का केले की जड़ में अरपित करें तथा बीपक जलाएं व्रत कथा सुनें और पीला भोजन ही करीं इससे प्रिहस्पति देव और भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं व्रत पूजा विधी बताकर रानी की बहन अपने घर को लोट गई साथ दिन के बाद जब गुरुवार आया तो रानी और दासी ने व्रत रख फिर उससे केले की जर तथा विष्ण भगवान की पूजा की जब पीला भोजन की चिंता हो को लेकर दोनों बहने दुखी हुई चूँकी उन्होंने व्रत रखा था इसलिए ब्रहस्पति देव उनसे प्रसन्न थे वह एक साधारन व्यक्ति का रूप धारन कर दो थाले में भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी प्रसन हुई और रानी के साथ मिलकर भोजन ग्रहन किया उसके बाद वह सभी गुरवार को व्रत और पूजा करने लगी प्रहस्पति देव की कृपा से उनके पास फिर से धन संपत्ति आ गई परंतु रानी फिर से पहले के तरह आलश से करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इस प्रकार आलश से करती थी तुम्हें धन रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन धन निनश्ट हो गया था अब जब ब्रहस्पति देव की कृपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर से आलश से होने लगा है रानी को समझाते हुए दासी कहती है कि बड़ी मुसीबतों के बाद हमने ये धन पाया है इसलिए हमें दान पुन्ने करना चाहिए बोखो भोजन कराना चाहिए और धन को सुभकारियों में खर्च करना चाहिए इससे तुहारे कुल का यश बढ़ेगा सुर्ग की प् कित्र प्रसंद होंगे दासी की बात मानकर रानी अपना मन सुभकारियों में खर्च करने लगी इससे पूरे नगर में उसका यश बढ़ने लगा ब्रहस्पति वार्क रत कथा के बाद शद्धा के साथ आरती की जानी चाहिए इसके बाद प्रसाद बाटकर उसे ग्रहन करन चाहिए दुख बिन से मन खाँ स्वामी दुख बिन से मन खाँ सुख सांपति घर आवे आश्ट मिटे तमे उजे जगदीश हरे सामी जगदीश हरे अब जनों के संगे संग में दूर परे उजे जगदीश हरे आट के तात मेरे शरण गहूं किस थी तुम बिन और न दूजा आश्ट रूज सिख संगे जगदीश हरे तुरण परमात्मा तुम अंतरयामी तु स्वामी तुम अंतरयामी आर ब्रम्ह परमेश्वर तुम सबके स्वामी तुम जय जगदीश करे तुम करना के जागर तुम पालने करता वो स्वामी तुम पालने करता मैं मूरक खलकामी मैं से बगर तुम स्वामी तुम जय जगदीश करे तुम हो एक जगदीश करे तुम हो एक जगदीश करे तुम मेरे स्वामी तुम मेरे स्वामी तुम मेरे वूंजय जगंदीश करे तुम जय जगदीश करे विषय तुम हों जगद Quebec कर मिछाओ तुम्avais थुम एक जंगदीश कкие तुम मेरे स्वामी तुम्त्रें पालने करते थुम एक जगदीश जै जगदीश हरे वक्त जनों के संकत तास जनों के संकत जामे दूर परे जै जगदीश हरे जगदीश एगदीश झाल झाल